Hello friends, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम बात करने वाले हैं ambuja cement के बारे में। ambuja cement को लेकर यहाँ पर सारी ही चीज़ें डिस्कस करेंगे जो न्यू डेवलपमेंट्स हैं और यहाँ पर किस तरह का रिस्क नज़र आता है, अगर रिस्क है तो कितना रिस्क है और अगर यहाँ पर अपॉर्चुनिटी है तो कितनी अपॉर्चुनिटी है। तो यहाँ इस स्टॉक एनालिसिस से जो जो पूरी लर्निंग आएगी उसके बेस पर हम फ्रेश ट्रेड लेने की भी अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं या फिर दूर रहना है वो भी समझ सकते हैं। और अगर हमारे पास ऑलरेडी इसके स्टॉक्स हैं तो क्या करना चाहिए उस चीज़ को लेकर भी आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी आपकी डिसीजन मेकिंग में। तो मेरा पर्पस सिर्फ आपको एजुकेशनल वीडियोस बनाकर आपको बताना है कि किस तरीके से डेवलपमेंट्स को हमें रीड करना चाहिए, किस तरह से यहाँ पर चीज़ों को समझना चाहिए। डिसीजन जो भी है वो आपका है, आपने अपने हिसाब से डिसाइड करना है। तो यहाँ जो सबसे पहले अगर हम बात करने लगे, सबसे पहला पॉइंट है कि यहाँ टेक्निकली अगर हम बात करने लगे तो टेक्निकली सबसे पहले अगर देखते हैं इस तरह का कुछ चार्ट पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। ये चार्ट पैटर्न क्या है? ये चार्ट पैटर्न है कि सेम लेवल पर पहले रेसिस्टेंस था, सेम ही लेवल पर दोबारा रेसिस्टेंस था, सेम ही लेवल पर तीसरी बार रेसिस्टेंस था एंड सेम ही लेवल पर अभी फोर्थ टाइम रेसिस्टेंस है। सो रेसिस्टेंस बिल्कुल सेम प्राइस पर है, लगातार है। और ये रेसिस्टेंस कब बन रहा है? एक्चुअल में काफी ऊपर यहाँ ट्रेड कर रहा था स्टॉक प्राइस, उसके बाद में ये नीचे गिरा, नीचे आने के बाद में हैवी वॉल्यूम के साथ ये पूरा बाइंग जोन रहा और उसके बाद में ऊपर गया, लेकिन रेसिस्टेंस बनता रहा। अब जो ये रेसिस्टेंस बना, इस रेसिस्टेंस के साथ में अगर हम सपोर्ट की बात करने लगे तो सपोर्ट सबसे पहले समझ में आती है। फर्स्ट सपोर्ट ये थी जब सबसे नीचे आया सबसे पहली बार और इसने बॉटम बनाया, उसके बाद में जब ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद में यानी कि आप ये देखो कि इसने अप मूव दिखाया, अप मूव ऐसे गया, उसके बाद में अप मूव दिखाने के बाद में जब नीचे आया तो सपोर्ट इसने ये बनाई, यानी कि अप ट्रेंड के बाद में नीचे आया, नीचे आने के बाद में इसने इस तरीके से डब्लू पैटर्न भी बनाया थोड़ा सा, फिर से ऊपर गया और फिर जब वापस से नीचे आया तो जो सपोर्ट थी वो सपोर्ट और फर्दर ऊपर हो गई, यानी कि सपोर्ट सबसे पहले सबसे नीचे थी, फिर उसके ऊपर आई, फिर उसके ऊपर आई, फिर से ऊपर गया स्टॉक प्राइस और सपोर्ट यहाँ पर और ऊपर हो गई, फिर सपोर्ट और ऊपर हो गई। और अभी अगर हम आज की कैंडल की बात करने लगे तो सपोर्ट हमारी और ऊपर हो गई। तो एवरी टाइम जब भी स्टॉक प्राइस यहाँ पर आप देखेंगे कि ऊपर गया, ऊपर आने के बाद में जब नीचे आया तो सपोर्ट हमारी ऊपर होती चली गई। और आ, कितनी बार इसने सपोर्ट को ऊपर दिखाया, आप यहाँ पर इस बात को समझो। आ, पहले यहाँ पर ये फर्स्ट सपोर्ट बनी, मैं यहाँ पर राउंड सर्कल कर लेता हूँ इसको। This is first support, this is second support, third support same level पर थी, then this is third support, This is fourth support, this is fifth support and this is today six support. और आज की सपोर्ट अगर आप देखोगे तो जब नीचे स्टॉक प्राइस आया ना, उसके बाद में वापस से ऊपर की तरफ गया भी। आप यहां से देखो वापस से रिकवरी की। सारे ही अदानी स्टॉक्स में एक बार को गिरावट आई थी, लेकिन सभी में यहाँ पर अपसाइड ऊपर गया शेयर प्राइस। अगर इसको 15 मिनट्स की कैंडल पर आज की मूवमेंट को चेक करें तो हमें साफ-साफ क्या नजर आता है कि एक सिंगल कैंडल से, ध्यान से समझना, एक सिंगल कैंडल से हैवी वॉल्यूम के साथ स्टॉक प्राइस को नीचे लाया गया और उसके बाद में नीचे गिराने के बाद में जो भी लो बना उसके बाद नीचे स्टॉक प्राइस आया ही नहीं और सेम ही हैवी वॉल्यूम के साथ यहां पर सारा माल भर लिया गया। तो आप इस बात को समझो, यानी कि एक कैंडल से डराया गया, उसके बाद में सारे ही यहां पर जितनी भी सेलिंग आई सबको एक्वायर करके ऊपर की तरफ ले गए। अगर हम यहां पर फर्दर फाइव मिनट्स चार्ट देखें तो शायद सिचुएशन और नजर आ जाए। अब आप देखो यहां पर थोड़ी सी कम वॉल्यूम थी, फिर ज्यादा वॉल्यूम थी, थर्ड वॉल्यूम थी, स्टॉक प्राइस नहीं गिर रहा था। तो ऑपरेटर ने क्या किया, जो भी जिसने भी ऑपरेटर ने या किसी ने माल निकाला होगा, या तो इंटेंशनली गिराने के लिए माल निकाला है कि वापस भरेंगे, या फिर किसी ने बेचा भी हो, दोनों में से कुछ भी रीजन हो सकता है। तो जब नहीं गिर रहा था तो सारा एक ही बार में एक ही कैंडल में लगातार हैवी वॉल्यूम के साथ गिरा दिया गया। उसके बाद में सेम साइज की वॉल्यूम के साथ सारा माल भर लिया गया और उसके बाद नीचे मुड़कर देखा ही नहीं गया, लगातार यहां से माल को भरते गए। तो जब हमें डेली कैंडल स्टिक चार्ट में एक इस तरह की स्विंग नजर आए कि इंट्राडे में स्टॉक प्राइस नीचे गया हो, इंट्राडे में स्टॉक प्राइस जैसे यहां से बहुत ज्यादा नीचे गया, ओपन तो यहां हुआ था तो इतना नीचे गया और इतना नीचे जाने के बाद में हाफ की रिकवरी हो गई। तो जब भी हाफ की रिकवरी इस तरह से देखने को मिले तो आ, छोटे टाइम फ्रेम पर चले जाना हमेशा बेटर होता है। छोटे टाइम फ्रेम पर जाकर आपको पता चल जाता है कि हैवी वॉल्यूम गिरावट में सिर्फ एक कैंडल में थी और उसके बाद में सेम ही लो के साथ यहां पर बाकी सारा नीचे रख के माल को परचेज कर लिया गया, यानी कि नीचे गिरने की अपॉर्चुनिटी का किसी ने फायदा उठाया है। अब वो फायदा उठाया किसने है, इस बात को कैसे समझा जाए? फायदा एक्चुअल में सेम ही ऑपरेटर ने उठाया है जो यहां पर लगातार माल को भर रहे हैं, और जो मैंने आपको बताया भी कि किस तरीके से यहां पर हायर लो बन रहे हैं, जो बॉटम है वो लगातार ऊपर की तरफ चल रही है, तो उतना नीचे आने की वेट ही नहीं हो रही है आ, माल को भरने के लिए। तो यहां पर सिक्स टाइम आज इसने हायर लो बनाया है और सेम ही लेवल पर इसने रेसिस्टेंस किया है। तो ऐसे में क्या होता है कि आ, यहां पर जितना जो भी इसका डेप्थ है, जो मैक्सिमम डेप्थ है, हम इसको यहां से भी काउंट कर सकते हैं, जो अपना सबसे पहला वाला सपोर्ट है, आ, सबसे पहले वाले सपोर्ट से भी इस डेप्थ यहां से कवर किया जा सकता है, या फिर हम इसको multiple means complex cup with handle pattern देख सकते हैं। तो ये इस तरीके से बनता है, this is cup, this is one handle, उसके बाद में one more handle and this is one more handle. तो यहां पर इस तरीके से पूरा नजर आता है। इससे पहले हम यहां पर एक्चुअल में कप सबसे पहली वाली मूवमेंट को भी मान सकते हैं। तो इसको मानना या नहीं मानना वो अपनी चॉइस है, लेकिन आ, अगर मैं टेक्निकली बात करूं तो इसको मानना चाहिए और हमें आ, जो डेप्थ लेनी चाहिए वो यहीं से पिक करनी चाहिए। यहां से हमने पूरी डेप्थ पिक की और डेप्थ पिक करके हमने इसको ऊपर की तरफ प्लॉट किया, तो हमारा जो टेक्निकल टारगेट निकल कर आता है दैट इज 481। अब जो ये 481 हमारा टेक्निकल टारगेट है, करंट प्राइस से लेकर और टेक्निकल टारगेट तक अगर हम बात करने लगे तो ये कितना हमारा पोटेंशियल गेन नजर आता है, this is 25% potential gain, ये टेक्निकल टारगेट का है। और ये एक्चुअल में जहां से स्टॉक प्राइस ने लगातार गिरावट दिखाई थी उससे भी नीचे है। तो ऐसे में जब भी इतनी बड़ी गिरावट के बाद जो कुछ ही कैंडल्स में लगातार यहां पर पैनिक पैनिक सेल हुआ हो, उसके बाद में हायर लो बनाने के बाद में जब भी चार्ट पैटर्न बना हो वो कम से कम उस लेवल तक जरूर जाता है जहां से ये गिरावट शुरू हुई थी। तो यहां से जो पोटेंशियल गेन नजर आता है, जो टारगेट फर्स्ट टारगेट नजर आता है वो एक्चुअल में 523 नजर आता है। आ, वैसे टेक्निकल टारगेट इसका आ, हमारा आ, 523 नहीं है, 481 है, लेकिन आ, अगर हम ओवरऑल एक्सपीरियंस की बात करें कि जहां से गिरना शुरू होता है वहां तक जाता है इस तरह के पैटर्न बनाने के बाद में, और गिरावट भी एक पैनिक गिरावट होनी चाहिए, तो हमारा जो आ, ये गिरावट वाला टोटल पोटेंशियल गेन निकल कर आता है दैट इज 36%। तो हम मानकर चल सकते हैं कि first target comes 25% potential gain and second target comes 36%। ये भी टेक्निकल टारगेट है। अब जैसे मैं हमेशा बात करता हूं कि जो अच्छी कंपनीज हैं वो लाइफ टाइम हाई तक जरूर जाती हैं जब मार्केट खासतौर से उनको सपोर्ट करे। तो लाइफ टाइम हाई का टारगेट हमारा आता है 600, 598 और करंट प्राइस से लेकर अगर हम अल्टीमेट टारगेट की बात करने लगे, ये भी टेक्निकल टारगेट ही होता है लाइफ टाइम हाई टच करना अच्छी कंपनीज का, आ, तो ये 55% गेन नजर आता है। मेरा मानना ये है कि जो अपना सबसे पहला वाला टारगेट है 25%, ये विद इन 6 मंथ्स हमारा आ जाना चाहिए, हो सकता है 3 मंथ्स में आ जाए। जो सेकंड वाला टारगेट है वो सिक्स टू नाइन मंथ्स में आ जाना चाहिए और जो हमारा थर्ड वाला ये पूरा टारगेट है ये मैक्सिमम 1 ईयर लेना चाहिए, क्योंकि 1 ईयर में जो भी प्रॉब्लम्स थी हिंडनबर्ग रिपोर्ट को लेकर वो सारी की सारी यहाँ पर ठीक हो जाएंगी, सारे चीजें यहाँ पर क्लीन हो जाएंगी। और एक और जो उससे भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो जो सबसे इंपॉर्टेंट हमारा पॉइंट निकल कर आता है वो है कि तब तक बीजेपी दोबारा भी आ चुकी होगी। जिन लोगों के माइंड में डर है कि बीजेपी अगर नहीं आई तो अदानी भाई का क्या होगा, तो वो डर भी यहाँ पर खत्म हो जाएगा। वैसे जिन लोगों के माइंड में इस बात का डर है कि अगर बीजेपी नहीं आई और कांग्रेस आ गई तो अदानी भाई तो बिल्कुल बर्बाद हो जाएंगे, ये सरासर एक झूठ है, मिथ है, ये आ, बिल्कुल ही एक नासमझी वाली बात है अगर ऐसा सोचा जा रहा है। उसका रीजन क्या है मैं बताता हूं। आप मेरे आ, आ, मुझे फॉलो करते हो तो मेरा फर्ज बनता है कि मैं आपको प्रैक्टिकली सारी बातें समझाऊं। तो यहां अगर आप देखोगे तो आप ध्यान से समझो कि अदानी ग्रुप इन्वेस्टमेंट in Rajasthan. आप ध्यान से समझना इस बात को, आपको थोड़ी बात समझ में आएगी। सो, ये कब की बात है? ये पुरानी बात नहीं है, सेवेंथ अक्टूबर 2022 की बात है, रिसेंट की ही बात है। So richest Asian Gautam Adani on Friday announced 65,000 crore rupees investment in Rajasthan over a period of next 5 to 7 years. तो जब राजस्थान में 65,000 करोड़ रुपीज इन्वेस्टमेंट की यहाँ पर बात कर रहे हैं आ, तो आ, आप इस बात को ध्यान से समझो, राजस्थान में अभी कहाँ की किसकी गवर्नमेंट है, कौन सी पार्टी की गवर्नमेंट है? राजस्थान में अभी कांग्रेस पार्टी की गवर्नमेंट है और कांग्रेस पार्टी के ही अगर गवर्नमेंट वाले आ, स्टेट में आ, अदानी भाई यहाँ पर 65,000 करोड़ रुपीस इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं और आ, ये आपस में बातें चल रही हैं गवर्नमेंट की एंड इंडस्ट्रियलिस्ट की, तो आ, यहाँ इस बात से एक्चुअल में फर्क नहीं पड़ता कि आ, किसकी गवर्नमेंट है। आ, तो ऐसा सोचना बिल्कुल बेबुनियाद है प्रैक्टिकलिटी के हिसाब से कि अगर बीजेपी आ गई तो, बीजेपी नहीं आई तो यहाँ पर अदानी भाई को नुकसान हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं होता। क्योंकि अगर ऐसा होना होता तो बीजेपी के आने के बाद में आ, जो अंबानी परिवार है उनको भी मुसीबत आई होती, क्योंकि उन्होंने जितना भी बिजनेस स्टार्ट किया था कांग्रेस के साथ स्टार्ट किया था। तो ऐसा कुछ नहीं है। बिजनेस का पॉलिटिकल पार्टीज से एज सच कुछ बहुत ज्यादा लेना देना है नहीं। तो जो पॉलिटिकल पार्टीज के रूलिंग करने का जो इम्पैक्ट है वो डिफरेंट तरीके से होता है। उस चीज को डिस्कस करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हम यहाँ पर प्योर बिजनेस की बात कर रहे हैं। बिजनेस में इस बात का एज सच कोई फर्क नहीं पड़ता। खासतौर से हम अगर यहाँ पर अदानी ग्रुप की बात करने लगे तो मैंने आपको सामने दिखाया कि कांग्रेस रूल्ड स्टेट में भी they are investing and investing not a small amount but eight nine billion dollar, sixty five thousand crore rupees की यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है। अब यहाँ पर हमने टेक्निकल्स तो डिस्कस कर लिए that everything is superb here, everything is superb including today's candle. आज की कैंडल को भी यहाँ पर ध्यान में रखते हुए हमने यहाँ पर सारी चीजें डिस्कस कर ली, किस तरीके से एक कैंडल के साथ यहाँ पर दो तीन कैंडल्स के साथ गिराया गया। 15 मिनट्स की अगर चार्ट देखें तो सिंगल कैंडल से सारा गिराया गया, उसके बाद में सारा माल भर लिया गया। अब यहाँ पर बाकी बातें करते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और भी हैं यहाँ पर। जैसे अगर हम ambuja cement की जब हम बात कर रहे हैं तो फाइनेंशियल्स की अगर बात करें, सबसे पहले फाइनेंशियल्स में आ, ये जीरो डेट कंपनी है, इसके इस कंपनी के ऊपर बिल्कुल भी डेट नहीं है, ये सबसे अच्छी बात है। सबसे बेकार बात क्या नजर आती है पूरे फाइनेंशियल्स में कि प्लेजिंग परसेंटेज 100% है। अब प्लेजिंग परसेंट जो 100% है ना, इस बात का सबको पता है, आ, ऐसा नहीं है कि इस बात का सबको नहीं पता। यहाँ पर लोन लेकर ही इस कंपनी को परचेज किया गया है, that is fine. लेकिन अगर कंपनी को stand alone point of view से देखें तो यहाँ पर जीरो डेट कंपनी है। जीरो डेट कंपनी होने के साथ में यहाँ पर एक और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है आ, वो ये है कि कंपनी के पास अच्छा खासा पैसा है, और वो कितना पैसा है, मार्च 2023 की हम बात कर रहे हैं, अंबुजा के कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स की बात कर रहे हैं।
यहाँ बात करें कैश एंड कैश इक्विवेलेंट कितना है कंपनी के पास, तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट है कंपनी के पास 11,530 crore rupees. This is a big big amount, 11,500 crore rupees अपना पैसा है। अब ये पैसा एक्चुअल में जो कंपनीज के एस्पिरेशन है ग्रोथ के, उनको फ्यूल देने के लिए, यानी कि उसको यहाँ पर एक्सपेंशन कराने के लिए इनफ है। अब ये एक्सपेंशन का मन कितना है कंपनी का, एक बार उस पॉइंट को समझते हैं। तो यहाँ अगर हम देखें कि कंपनी की जो आज की डेट में आ, टोटल कैपेसिटी है, that capacity is 67.5 million ton per annum, और ये हमारी इंक्रीज होकर कंपनी की कैपेसिटी इंक्रीज होकर इनका मन है 140 ये मिलियन टन पर एनम करने का। तो ये एक अच्छा टारगेट है। आ, और ये जो प्लान है ये बेसिकली 2030 तक के प्लान है, यानी कि 6-7 इयर्स के प्लान है। यहाँ से टोटल कैपेसिटी को डबल करना, डबल से ज्यादा करना, और ये चीजें एक्चुअल में जितना टाइम हम सोचते हैं ना उससे जल्दी हो जाती हैं, क्योंकि जब पैसा लगातार आ रहा होता है। अब इस जो कैपेसिटी एक्सपेंशन को फ्यूल देने के लिए, यानी कि इसको करने के लिए कंपनी के पास इनफ कैश है, वो हमने बात कर ली। दूसरा, कंपनी का क्या मन है, to achieve lowest cost to serve by the leveraging group's vast experience. तो ये एक फर्दर इनका फोकस वाला पॉइंट है कि कंपनी की जो कॉस्टिंग है, जो ऑपरेशनल मार्जिन है, उसको इंप्रूव किया जाए, यहां पर लोएस्ट कॉस्ट सीमेंट प्रोड्यूसर बना जाए। तो ये एक प्लस पॉइंट है। साथ में जो जो ये दो ब्रांड्स हैं, Ambuja cement is the holding company of ACC also. आप इस बात को ध्यान से समझना, ambuja cement जो एसीसी सीमेंट है, ambuja cement उसकी पेरेंट कंपनी है। तो ambuja cement अगर की हम बात करें तो अंबुजा और एसीसी दोनों की कंसोलिडेटेड लेवल पर बात हो रही है। अब यहाँ जो ब्रांड है एसीसी, अंबुजा और अल्ट्राटेक सीमेंट, ये टॉप ब्रांड में आते हैं जो ए कैटेगरी ब्रांड्स हैं। और उसके बाद में बी कैटेगरी ब्रांड्स में आ, हमारा वंडर सीमेंट और आ, बाकी हमारे आ जाते हैं डालमिया सीमेंट, और सी कैटेगरी में Shree cement and JK and JK Lakshmi हमारे ये आते हैं। तो सबसे अच्छे ब्रांड्स हैं ये, साथ में एक प्लस पॉइंट है। उसके बाद में हम यहाँ पर आ, एक और बात करते हैं जो नीचे आते हैं, और यहाँ पर हमने ये नंबर्स देख लिए, इस नंबर्स की मैं बात करना चाह रहा था। तो उसके साथ में एक और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है आ, कि जो लोन लिया था कंपनी ने around August September last year, company had borrowed 5.25 billion from 14 global banks to finance the acquisition of two cement companies by buying out Holcim's stake. जो होलसिम जो कंपनी है, that is that was the owner company of Ambuja cement, और ambuja cement फिर एसीसी की होल्डिंग कंपनी है। तो बेसिकली अगर अंबुजा को खरीद लिया तो एसीसी साथ में आ जाती है। यहाँ पर Bulk of loan amounting to rupees 4 billion had repayment period of 18 to 24 months, यानी कि आउट ऑफ 5.25 बिलियन 4 बिलियन जो इनको रिपे करना था वो 2024 में रिपे करना था, लेकिन इस रिपेमेंट को यहां पर एक्सटेंड कर दिया गया है। जो sources indicates that repayment were now due to due in 2025 and 26। तो ये प्लस पॉइंट है। जो रिपेमेंट नेक्स्ट ईयर ही आनी थी, अभी वो रिपेमेंट में इनको थ्री टू फोर इयर्स का टाइम मिल गया है, टू टू थ्री इयर्स का टाइम मिल गया है। और ये क्यों मिला है? क्योंकि एक जो इसमें डेट 5.25 बिलियन में से 1.4 बिलियन का डेट जो थोड़ा सा शॉर्टर टर्म का था, जिसको ब्रिज, ब्रिज लोन इन्होंने बोला था, that has been repaid in three tranches before the time, prepayment इसको कर दिया है। तो जब इन्होंने एक पर्टिकुलर बिग साइज के अमाउंट को प्रीपेमेंट कर दिया है तो यहाँ पर नियत भी पता चलती है, यहाँ पर सोर्सेज रिसोर्सेज का भी पता चलता है। जो जो लेंडर्स हैं, लेंडर्स को इस बात का सेटिस्फेक्शन होता है कि यहाँ सारी चीजें अच्छी हैं, यहाँ किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं है। अब जब ये सारी चीजें अच्छी हैं तो यहाँ पर जो रिस्क है बेसिकली, आ, वो रिस्क कौन सा रिस्क है? रिस्क है यहाँ पर प्लेजिंग परसेंटेज का, यानी कि आ, अगर जो अदानी ग्रुप है, अदानी ग्रुप ने अगर जो प्लेज यहाँ पर शेयर्स को करके अंबुजा के जो पर्सनल लेवल पर लोन लिया हुआ है, अगर वो रीपे नहीं किया तो मार्केट में थोड़ा सा रिस्क क्रिएट हो जाता है, तो वो रिस्क यहाँ पर खत्म हो जाता है क्योंकि इनके पास अब इनफ टाइम है and part of the payment they have already made. तो यहाँ उस तरह के रिस्क खत्म हो जाते हैं। अब बात करते हैं एक बार वैल्यूएशन की। अगर हम बाकी कंपनीज के केस में इसकी वैल्यूएशन की बात करने लगे, पीयर ग्रुप से अगर इस चीज को कंपेयर करने लगे, तो अल्ट्राटेक सीमेंट का जो पीई रेशियो है that is 42.91, Shree cement का है 62.44 एंड ambuja cement का है 36.13, यानी कि श्री सीमेंट के कंपैरिजन में हाफ है एंड अल्ट्राटेक सीमेंट के कंपैरिजन में भी काफी कम है। तो ये अपने आप में फर्दर प्लस पॉइंट है। अब यहां एक बात और ध्यान से समझो, जो करंट वैल्यू बुक वैल्यू के कंपैरिजन में है, प्राइस टू बुक वैल्यू जिसको कहते हैं, ambuja cement का 2.86 है, श्री सीमेंट का 5 है एंड अल्ट्राटेक सीमेंट का 4 है, यानी कि प्राइस टू बुक वैल्यू के हिसाब से भी ambuja cement सबसे सस्ता है और एसीसी उससे भी सस्ता है, लेकिन एसीसी की बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि एसीसी अंबुजा का पार्ट अपने आप से है, तो अंबुजा की जब हम बात करें तो एसीसी अपने आप से कवर हो जाता है। तो ये चीजें आप ध्यान से समझो। अब हम यहाँ पर सेल्स की बात करते हैं। श्री सीमेंट की जो सेल्स है that is 16,000 crore, Ambuja cement की है डबल 30,981 करोड़, यानी कि 31,000 करोड़ डबल है। और डबल होने के साथ में जो श्री सीमेंट है उसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन ज्यादा है और ambuja cement की आ, कम है। श्री सीमेंट की मार्केट कैपिटलाइजेशन 87,000 करोड़ है, ambuja cement की 76,000 करोड़ है, जबकि ambuja cement की सेल्स श्री सीमेंट से डबल है। और यहां पर मैनेजमेंट क्या कह रही है? मैनेजमेंट कह रही है कि हम यहां पर पूरा फोकस दोनों चीजों पर है, सेल्स बढ़ाने पर भी है, कैपेसिटी बढ़ाकर उसके लिए खुद के पास पैसा है, कोई लोन लेने की जरूरत नहीं है। एंड सेकंड यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी है कि वो अपनी ऑपरेशनल कॉस्ट को भी कम करना चाह रहे हैं, जिससे ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ सके और यहाँ पर ज्यादा अच्छे से और काम कर सकें। और यहाँ एक और प्लस पॉइंट क्या है, क्योंकि अदानी ग्रुप अपने आप में बहुत बड़ा ग्रुप है, इंफ्रास्ट्रक्चर में है, पोर्ट्स हैं, एयरपोर्ट्स हैं और बनाए जा रहे हैं और रोड्स में भी हैं, वेयर हाउसेस में हैं, यानी कि इनका अपना खुद का कंजम्पशन सीमेंट का बहुत ज्यादा है और ये आने वाले टाइम में बढ़ेगा भी। क्यों? क्योंकि कंपनी चाहेगी कि जितना भी अपना सीमेंट है, जितना यूज करना है खुद से उतना यूज करो ना, अच्छी बात है। तो जितना भी फर्दर इंफ्रास्ट्रक्चर का काम लेना है ग्रुप कंपनीज में उतना ले लो, तो ये एक फर्दर प्लस पॉइंट आता है यहाँ पर। इस बात का डर नहीं लगता कि मार्केट में अगर सीमेंट का थोड़ा सा स्लो डाउन आया तो यहाँ कितना फर्क पड़ेगा, बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, इनके पास अपना यूज होगा और उसी यूज को ध्यान में रखते हुए ये फ्यूचर में अपनी कैपेसिटी को एक्सपेंड कर सकते हैं। तो मैंने आपको सबसे पहले टेक्निकल बताया, उसके बाद में मैंने आपको यहाँ रिस्क बताया जो प्लेजिंग परसेंटेज का है, लेकिन वो रिस्क रिस्क नहीं है। क्यों? क्योंकि जो टाइम इनको 24 तक मिला था, 2024 तक मिला था, वो टाइम अब इनका 25, 26 तक चला गया है। क्यों? क्योंकि इन्होंने 5 बिलियन डॉलर में से 1.5 बिलियन डॉलर को रीपेमेंट कर दी है और वो प्रीपेमेंट किया है, यानी कि टाइम से पहले किया है। और कंपनी के पास 11,000 करोड़ रुपीस हैं, कंपनी एक्सपेंड कर रही है और उसके प्लान भी हैं और उस एक्सपेंशन के लिए कंपनी को किसी से लोन नहीं लेना, तो यहाँ लोन का रिस्क नहीं है। कंपनी इंडिपेंडेंट लेवल पर किसी तरह का रिस्क नहीं है क्योंकि कंपनी डेट फ्री कंपनी है। और जो रिसेंट क्वार्टर के रिजल्ट्स हैं वो भी बेटर आए हैं। अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर जो रेवेन्यू में लास्ट टाइम हमने देखा कि थोड़ा सा प्रेशर था, जैसे सितंबर में यहाँ पर वैसे तो लगातार ही अप था, लेकिन यहाँ ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी इंप्रूव होता हुआ नजर आया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट इंप्रूव नहीं, यहाँ पर सेल्स थोड़ी सी इंप्रूव होती हुई नजर आई, हल्की सी, ऑलमोस्ट सेम है, बहुत ज्यादा फर्क नहीं है। लेकिन अगर हम यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट जैसे यहाँ पर बहुत ज्यादा फर्क नहीं हुआ, 18% से 16% अभी भी है। और अगर हम श्री सीमेंट की यहाँ पर बात करने लगे कि श्री सीमेंट में यहाँ पर कितना प्रेशर है, तो श्री सीमेंट का अभी रिजल्ट आया नहीं है मार्च क्वार्टर का, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसी कंपनी के नेट प्रॉफिट यहाँ गिरे हैं, सभी कंपनीज के नेट प्रॉफिट पिछले कुछ टाइम में गिरे हुए हैं। अगर हम अल्ट्राटेक सीमेंट की भी बात करें तो अल्ट्राटेक सीमेंट के नेट प्रॉफिट भी यहाँ पर गिरे हुए हैं पिछले कंपैरिजन में, और यहाँ पर सेम ही हमें ambuja cement में नजर आता है। तो ये बेसिकली इन्फ्लेशन का इंपैक्ट था, बढ़ी हुई कॉस्टिंग का इंपैक्ट था, जो धीरे धीरे यहाँ पर कम होता हुआ साफ साफ नजर आएगा, उसमें किसी भी तरह की दो राय नहीं है। और यहाँ पर नेट प्रॉफिट भी थोड़ा सा बढ़कर आया है 494 करोड़ के कंपैरिजन में 502, और profit before tax almost same है, रेवेन्यू ऑलमोस्ट यहाँ पर मैंने कुछ गलत देखा क्या? यस, ये कंसोलिडेटेड रिजल्ट देखना था, मैं वही सोच रहा हूँ कि नंबर्स थोड़े से चेंज कैसे हो गए। यहाँ पर ऑलमोस्ट सेम परफॉर्मेंस है। तो बेसिकली ये इस टाइम पर जो ऊपर से नीचे गिरा था, यहाँ सिर्फ एक ही चीज इंपॉर्टेंट है कि कंपनी में गलत तो नहीं हो रहा है, ऑपरेशन अच्छा चल रहा है, यहाँ पर सेम सेल्स मेंटेन्ड है, आ, बाकी इन्फ्लेशन की वजह से जो यहाँ पर प्रॉफिटेबिलिटी डाउन हुई थी इसकी उतनी डाउन नहीं हुई। आ, ये एक सेटिस्फैक्ट्री अप्रोच है और एक्सपेंशन है। चार्ट पैटर्न यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट है और जहां से स्टॉक प्राइस नीचे आया था वहां तक जाने का ये दम रखता है, और अगर वहां तक ये स्टॉक प्राइस जाता है तो आप ध्यान से समझो, this is 56.93% यानी कि 56% पोटेंशियल गेन है यहाँ पर। जबकि जो हम पीयर ग्रुप की बात करने लगे, जो दूसरी बड़ी कंपनीज हैं अल्ट्राटेक सीमेंट की लाइफ टाइम हाई तक जाने में उसमें कितनी गुंजाइश बची है, आ, उसमें बहुत ज़्यादा गुंजाइश नहीं बची, that is only 10% away, 9.87। और अगर हम श्री सीमेंट की बात करने लगे तो श्री सीमेंट में आ, जो गुंजाइश है सबसे नीचे से ऊपर तक जाने में, एक बार मैं बाकी सारी ड्राइंग हटा देता हूं और आ, एक बार चेक करते हैं, सो दैट इज 31%। लेकिन ambuja cement में कितना है? ambuja cement में दिस इज 56%। तो मैं बुलिश हूं, मैंने आपके साम-, सारे रीजंस आपके सामने यहाँ पर रखे हैं। It doesn't make any sense कि एक डेट फ्री कंपनी को सिर्फ आ, इसलिए हम बेकार मान लें कि उसका 100% यहाँ पर प्लेजिंग है। 100% प्लेजिंग कभी भी अच्छी नहीं होती, ये एक रिस्क है, ऑफ कोर्स रिस्क है, लेकिन इस रिस्क को अगर हम यहाँ पर समझ लें कि रिस्क कितना है, आ, क्यों यहाँ पर प्लेजिंग है और किस तरह से प्रीपेमेंट की है और टाइम से, और उसके बाद में जो फर्दर लोन है उसके लिए अच्छा खासा टाइम मिल गया है। कंपनी के पास 11,000 करोड़ रुपीस का कैश है, कंपनी कैश मेकिंग कंपनी है, अच्छा खासा प्रॉफिट आता है, एक्सपेंशंस हैं जिससे और ज्यादा प्रॉफिटेबिलिटी आएगी। एवरीथिंग इज ग्रेट here. और आ, ऐसा नहीं है कि अदानी जी यहाँ पर आ, जो सबसे स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल्स वाली कंपनी है उसको रिस्क पर ले आएंगे, जो बाकी आ, जहां पर डेट ज्यादा है उस कंपनी के कंपैरिजन में। ऐसे में जब भी कोई ग्रुप कोलैप्स होता है या अगर फर्दर फ्यूचर में यहाँ पर प्रॉब्लम आती भी है तो जो कंपनीज डेट फ्री हैं वो सबसे ज्यादा सेफ रहती हैं और उनका कुछ नहीं बिगड़ता। डेट फ्री अपने आप में द बेस्ट स्टेट होता है फाइनेंशियल टर्म्स में, चाहे वो इंडिविजुअल हो, चाहे कंपनी हो, चाहे वो कंट्री हो, चाहे कुछ भी चीज हो। यहाँ पर आप सीखते रहिए, मैं सिखाता रहूंगा, मेरा काम सिखाना है जिससे आ, हम सब साथ में रिच बन सकें। यहाँ पर गैम्बलिंग छोड़नी है, यहाँ समझदारी से इन्वेस्टर बनना है, लगातार धीरे धीरे हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा लगाता लगाते जाना है, जहां हमें 40-50% सिंगल शॉट में एक ही स्टॉक में बनते हुए नजर आए। मैं आपके सामने अपॉर्चुनिटीज जो आती रहेंगी डिस्कस करता रहूंगा। आपको यहाँ पर दोस्तों के साथ शेयर करना है, ये आपका कर्तव्य है, उनको सब्सक्राइब कराना है। और आ, अगर यहाँ पर वीडियो दोबारा देखने का अगर कभी भी मन हो तो दोबारा देखनी चाहिए, अपने नोट्स बनाने चाहिए और लर्न करते रहना चाहिए। कल फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद।